Hey guys, welcome to Target Sarkari Naukri. मैं हर्षाद अली। SUPERTET 2020 की तैयारी के लिए भारतीय राज्य व्यवस्था यानी इंडियन पॉलिटी में हम आज संविधान के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आपके लिए क्विक रिवीजन है जिसमें हम 40 सवालों को आपके सामने डिस्कस करेंगे। आप देखिए इनमें से कितने क्वेश्चंस के आंसर्स आप सही कर पाते हैं। वीडियो को आपसे रिक्वेस्ट है लाइक कर दीजिए। जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। आइए शुरुआत करते हैं।
हैं भारतीय संविधान को किसने बनाया था? देखिए, भारतीय संविधान को बनाने वाले लोग या लोगों के ग्रुप को कहा जाता है भारत की संविधान सभा, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। तो भारत के संविधान ने निर्माण किया था भारत के संविधान का। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए थे? तो संविधान सभा के लिए चुनाव जो करवाए गए थे वो साल था 1946। ऑप्शन बी सही आंसर है इसका। थर्ड क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई थी? भारतीय संविधान सभा की स्थापना हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। अगला देखें, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहां पर हुआ था? 9 दिसंबर 1946 को प्रथम बैठक हुई थी भारत की संविधान सभा की और ये हुई थी दिल्ली में, और इसी दिन कहा जाता है भारत के जो संविधान सभा थी इसका प्रथम अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जब पहला अधिवेशन हुआ था उसी दिन अपनों में से ही संविधान सभा के सभी सदस्यों में से एक सीनियर मोस्ट वरिष्ठतम सदस्य को चुना गया था, उसका अस्थायी अध्यक्ष, जिन्होंने अध्यक्षता की थी डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। बी ऑप्शन सही आंसर। संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था, पहला सत्र 9 दिसंबर 1946 को ही हुआ था। पहला अधिवेशन, पहला सत्र या फर्स्ट मीटिंग या फर्स्ट सेशन कहेंगे, कुछ भी कह लीजिए, 9 दिसंबर। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? जस्ट अभी देखा है, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। एक ही क्वेश्चंस को कितने कितने तरीकों से पूछा हुआ है एग्जाम में, मैंने यहाँ दो से तीन बार भी लिखा है क्वेश्चंस को, तो आप समझ जाइएगा। ये सिर्फ आपकी, अ, जो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग का तरीका है, किस तरह से आप क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे, एक ही क्वेश्चन को कैसे तरीके से पूछ लेता है वो। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? 11 दिसंबर, 9 दिसंबर 1946 को पहली मीटिंग हुई संविधान सभा की, दूसरी मीटिंग हुई 11 दिसंबर 1946 को। दूसरे दिन चुन, चुन लिए जाते हैं कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन? स्थायी अध्यक्ष संविधान सभा के। 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? अब पिछला ही क्वेश्चन है, उसको ऐड करके दे दिया गया है यहाँ पर, तो ये कौन है? B option doctor Rajendra Prasad. संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संवैधानिक स-, सलाहकार कौन थे? लीगल एडवाइजर संविधान सभा के, ये जानते हैं आप, वी एन राव। तो ऑप्शन में कहाँ है वी एन राव? वेनेगल नरसिंह राव को ही वी एन राव शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपको अटेंड करने, करने में कब आसानी होगी? थ्योरी के कोर्स में मैंने डिटेल, पूरी डिटेलिंग की है इस चैप्टर की, सारे चैप्टर्स की की है, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है डिटेलिंग में नहीं जाएंगे, डिटेलिंग के लिए हमने अपना सेपरेट कोर्स बनाया है, चैनल पर प्लेलिस्ट है, वहां से आप चेक कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से कर लीजिए जिन्होंने नहीं देखा है। अब यहाँ सिर्फ क्वेश्चन चेक करिए आप कितने आंसर्स कर पा रहे हैं उस कोर्स को पढ़ने के बाद में। शुरुआत कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? उसी क्वेश्चन को तीसरी बार कैसे पूछा हुआ है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था? के एम मुंशी थे, बिल्कुल, गोपाला स्वामी अयंगर थे, टी टी कृष्णमाचारी थे, but C option H H Beg नहीं थे, तो सी आंसर हो जाएगा। संविधान सभा के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन के लिए संविधान सभा ने कितनी समितियां, कितनी कमिटीज बनाई थी? 13, ऑप्शन सी। संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई थी? ये ड्राफ्टिंग कमेटी है, इसका मतलब मसविदा समिति या प्रारूप समिति को बोलते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी की नियुक्ति, अपॉइंटमेंट कब किया गया था? 29 अगस्त 1947 को। संविधान सभा के गठन की मांग सबसे पहले अठारह में की गई थी बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। नेक्स्ट, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? देखिए, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार था कैबिनेट मिशन प्लान के तहत बनाया गया था भारत की संविधान सभा को। यहाँ आंसर पहले ही मेंशन कर दिया गया आपके लिए कुछ क्वेश्चंस के, ताकि आप मिस ना करो इनको। नेक्स्ट है, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई थी? अभी देखा इस क्वेश्चन को, कैबिनेट मिशन योजना के तहत किया गया था इसको। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे? 389 सदस्य थे, आप जानते हैं इसको, 389। तो जितना पहला चैप्टर हमारा थ्योरी वाइज हम कर रहे थे वो सारे क्वेश्चंस हमने इसमें शामिल कर लिए हैं। पूरे चैप्टर्स को कंप्लीट करना चाहें तो वहां से कर लें, क्वेश्चंस को करना चाहें तो आप यहां से कर सकते हैं। अगला देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रस्तावित मूल संविधान में कुल सदस्यों का विभाजन किस प्रकार से होना निश्चित तय हुआ था? देखिए, ब्रिटिश प्रांतों से, ब्रिटिश प्रोविंसेस से दो सौ बयानवे सदस्य आने थे और तिरानवे देसी रियासतों से, प्रिंसली स्टेट्स कहते हैं इसको, और ये चीफ कमिश्नरी से चार आने थे। टोटल मिलाकर 389 थे। तो आंसर हो जाएगा इसका डी, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल, संविधान सभा के विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बयानवे सदस्यों का निर्वाचन हुआ, ये डायरेक्टली इलेक्टेड थे, इलेक्शन हुआ था इनका। कांग्रेस को कितनी सीटें मिली थी इसमें, यानी कांग्रेस से निर्वाचित होकर के आने वाले कितने सदस्य थे? 208, बहुमत हासिल हुआ था कांग्रेस को यहाँ, ऑप्शन बी। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत की आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? तो हर 10 लाख की पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा था एक प्रतिनिधि। बी ऑप्शन आता है क्वेश्चन, ये सारे पूछे हुए क्वेश्चन है आपके। संविधान सभा में किस देसी रियासत ने पार्टिसिपेट नहीं किया था? हैदराबाद। तो अब क्वेश्चंस को करने में आपको आसानी हो रही होगी, समझ आ रहा होगा अच्छे से। अगला सवाल देखें, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था कहाँ से? पश्चिम बंगाल से, ए ऑप्शन।
जो एस्पिरेंट्स अभी आर ओ दो हज़ार R O A R O का एग्ज़ाम दिया होगा 2016 वाला, और अभी उनको लग रहा है कि उनका एग्ज़ाम अच्छा हुआ है, तो आपके लिए प्रैक्टिस बैच एक लॉन्च किया है अनअकैडमी ने R O A R O mains के लिए, जो कि 12 अक्टूबर से शुरू हो रहा है। इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं इस बैच को। 12 अक्टूबर को ये बैच आपका स्टार्ट हो जाएगा, तो इसको आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें जो है विपुल सर हैं, धनंजय सर हैं, ये सब फैकल्टीज़ आपको मेंस की प्रैक्टिस कराएंगे और इसमें जो है मॉक टेस्ट भी रहेंगे और इसमें जो डाउट सेशंस हैं आपके वो सारे शामिल रहेंगे। किस तरह से आप मेंस की स्ट्रैटेजी को अपनाएंगे वो सारा डिस्कशन इस बैच के अंदर रहेगा। तो 12 अक्टूबर को ये बैच जो है स्टार्ट हो रहा है, आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है आपके लिए, वहाँ से जाके और सारी डिटेल्स आप देख सकते हैं। अगर आप बात करें कि इसके एग्ज़ाम की कि जो U P P C S, U P P S C के द्वारा आर ओ आर ओ का जो मेंस का एग्ज़ाम है वो आपका 22 दिसंबर को होना है, ठीक है। टेंटेटिव डेट है, उसके अकॉर्डिंग आप जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये बैच आपका अगले महीने स्टार्ट हो जाएगा, इसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा आप।
अगले देखें, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति यानी मसविदा समिति या ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा की जो प्रारूप समिति सात सदस्य थे इसमें, including B R Ambedkar, total इसमें सात सदस्य थे, छः प्लस वन, एक बी आर अंबेडकर थे और ये बी आर अंबेडकर ही क्या थे, इसके अध्यक्ष थे, चेयरमैन थे, ठीक है। तो ये आंसर है आपके सामने। संविधान सभा की प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या, ड्राफ्टिंग कमेटी के टोटल मेंबर्स कितने थे? सात, अभी डिस्कस किया है। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे? देखिए इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नहीं थे, ये तीनों थे, सात में से तीन तो यही हैं, तो डी ऑप्शन ये नहीं थे। निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? इसी क्वेश्चन को फिर से पूछा हुआ है, बट आपके ऑप्शन चेंज किए गए हैं। तो ये तीनों थे इसमें, बट जवाहरलाल नेहरू इसके सदस्य नहीं थे, ऑप्शन ए हो जाएगा। तो ऐसे ही पूछा हुआ है क्वेश्चन। प्रारूप समिति की समक्ष जो प्रस्तावना थी वो किसने रखी? तो ड्राफ्टिंग कमेटी के सामने जो प्रस्तावना थी, प्रियम्बल थी, किसने रखी थी? वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने नहीं रखी थी, ये जवाहरलाल नेहरू ने। Objective resolution was presented by whom? Jawaharlal Nehru. Question मैंने करवाए हैं, सारे क्वेश्चंस करवाए हैं आपको मैंने जब थ्योरी हम कर रहे थे इसके। अगर आपने नहीं देखा तो फिर से बोल रहा हूँ, देख लीजिए, बहुत आसान हो जाएगा आपके। कुछ भी चीज़ें जो फेमिलियर नहीं लग रहे हैं शब्द, वो सब वहाँ से जान जाएंगे आप। भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष थे कौन? पंडित जवाहरलाल नेहरू। संविधान भारत, एक्सक्यूज मी, भारतीय संविधान को अपनाया गया था, किसके द्वारा अपनाया गया था? जो भारत की संविधान सभा है उसके द्वारा इसको अपनाया गया था। प्रियम्बल में लिखा हुआ है, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया था? इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में लिखोगे, नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे इसको।
संविधान सभा, संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष। देखिए इस क्वेश्चन पर आपको डाउट रहता है, ये आपने जो है कमेंट मैंने पहले भी लिया है क्वेश्चन, तो इसमें आप लोग लगाते हैं जेबी कृपलानी। जेबी कृपलानी आप तब सही करेंगे जब ऑप्शन में आपको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ना हो अवेलेबल, ठीक है, क्योंकि संविधान निर्मात्री सभा में जो झंडा तदर्थ समिति के अध्यक्ष थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। स्टैंडर्ड बुक आप फॉलो करते हैं तो लक्ष्मीकांत है, स्टैंडर्ड बुक है, यूपीएससी के लिए आती है वो किताब, आप पढ़ेंगे उसको तो वहाँ देखेंगे झंडा समिति, झंडा तदर्थ समिति के जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। ऑप्शन में नहीं है तो जेबी कृपलानी आप लगाएंगे, क्योंकि बुक्स में जेबी कृपलानी को भी लिखा गया है, नेट पे भी लिखा गया है, अगर गूगल करते हो तो आप, ठीक है। अभी यहाँ फिलहाल ये चुन लेंगे, लेकिन आंसर क्या रहेगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रहेगा जब ऑप्शन में अवेलेबल रहेंगे तो। भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को कब अंगीकार किया था? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को एक्सेप्ट किया गया था हमारे राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को संविधान सभा के द्वारा। संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया था, यानी बनकर के किस दिन तैयार हुआ था वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर के तैयार हो गया था, अंगीकार हो गया था लास्ट दिन, ठीक है, लास्ट फ्रेम जो किया था उसका इस दिन। और 26 जनवरी 1950, जैसे कि आज का दिन है गणतंत्र दिवस की आपको ढेर सारी मुबारकबाद, तो इस दिन हमारे देश का संविधान लागू हुआ था, ठीक है, भारत गणतंत्र हो गया था उस दिन, यानी भारत का जो अध्यक्ष होगा वो चुनाव के थ्रू, एक इलेक्टेड इलेक्शन के थ्रू आएगा यहाँ से, ठीक है। तो 26 जनवरी 1900, ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तो हमने बना करके तैयार किया था, लेकिन हम रुके रहे थे कुछ दिन तक, ये लागू हमने किया था कब, 26 जनवरी 1950 को। तो इसका आंसर सी रहेगा। इस लास्ट वाले क्वेश्चन में चेक करेंगे इस चीज़ को हम। संविधान सभा का अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार, अ, मीटिंग हुई थी? तो ये थी 24 जनवरी 1950 को। अगला, संविधान सभा के कितने, संविधान सभा में कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए? छब्बीस, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये आखिरी मीटिंग, सॉरी, जिस दिन संविधान बनकर के तैयार हुआ था उस दिन कितने लोगों ने हस्ताक्षर किए थे? ये थे दो सौ चौरासी। बी ऑप्शन याद रखेंगे, अच्छा क्वेश्चन है। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद, कितनी अनुसूचियां थी, ये भी अलग से मेंशन कर दिया गया है आपके लिए ताकि आप कंफ्यूज ना हो। इसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद आर्टिकल से आठ अनुसूचियां थी, ये याद रखिएगा। और अगर भाग यहाँ दे सब में भाग, तो बाईस भाग भी मेंशन कर लीजिएगा। बोल दिया गया है अंतिम रूप से, अंतिम रूप से जब जिस दिन छब्बीस नवंबर को तैयार हुआ था, यानी मूल संविधान की बात कर रहा है वो। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट में लिख दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा, कितना टाइम लिया था? दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का समय लिया था संविधान सभा ने इसके निर्माण में। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन की अधिवेशन की अध्यक्षता किसने करवाई? वही क्वेश्चन को अलग तरीके से फिर से पूछ लिया गया सच्चिदानंद सिन्हा ने। तीन बार देख चुके हैं इस क्वेश्चन को और ये आता ही है।
प्रथम दिन की अध्यक्षता या प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता ये सच्चिदानंद सिन्हा। भारतीय संविधान के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता ये हो चुका है, रिपीट हो गया है। हाँ जी, भारतीय संविधान के निर्माता किसे किसे माना जाता है? बी आर अंबेडकर को। जो हमने शुरुआत में पहला क्वेश्चन लिया था कि संविधान का निर्माण किसने किया, तो आंसर होगा कौन? संविधान सभा ने बनाया, मिलकर के सबने बनाया था। और भारतीय संविधान का निर्माता अगर किस, किस अगर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग कहोगे तो आप बी आर अंबेडकर रहेंगे। फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन या संविधान के जनक या पिता कौन है? बी आर अंबेडकर हैं। नेक्स्ट देखें, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय क्यों लिया गया था? ये इसलिए लिया गया था क्योंकि उस दिन कांग्रेस ने 26 जनवरी 1930, वो 1930 वाला वर्ष था और उस दिन वो दिन था 26 जनवरी का, तो उस दिन इन्होंने जो है एक संकल्प लिया था कि इस दिन को हम जो है स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाएंगे। इसीलिए 26 नवंबर को जब हमारा संविधान बनकर के तैयार हो गया था तो अभी ये वेट करने लगे थे 26 जनवरी का, नवंबर के बाद दिसंबर, उसके बाद जनवरी, ठीक है। तो छब्बीस जनवरी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर के तैयार हुआ और ठीक दो महीने का इंतज़ार करने के बाद में ये लागू कर दिया गया, तो इसमें ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपके क्वेश्चंस। और आज का लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। भारतीय संविधान सभा में महिलाओं की सदस्य कितनी, भारत की संविधान सभा में महिला सदस्य कितनी थी? तो ये हमने डिस्कस किया था, पंद्रह थी ये, ठीक है। ये आंसर हो गए इसके आपके सारे क्वेश्चंस के। तो ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिएगा। ऐसे ही सीरीज़ हम चलाते रहेंगे सब्जेक्ट के साथ साथ, आपकी थ्योरी के साथ साथ इस तरह की। Thank you so much.